सुबह का समय है, सूरज की किरणे जंगल को रौशन कर रही है एक छोटी चीन्टी एक बड़े पेड के नीचे खड़ी है, उपर की ओर देखते हुए भले ही मैं छोटी हूँ, लेकिन मेरे हौसले आसमान से भी उंचे है चीन्टी एक बड़े पहाड जैसी चटान को पार करने के लिए आगे बढ़ती है रास्ता कठिन और उबर खाबढ़ है हर कदम मुझे मंजिल के करीब ले जा रहा है रास्ते में तेज धार वाली नदी आती है चीन्टी थोड़ा घबराती है, लेकिन आसपास नजर घुमाती है और एक पत्ती को नाव की तरह इस्तिमाल करने का फैसला करती है समस्या चाहे कितनी भी बड़ी हो, समाधान हमेशा मिलता है डर को अपने उपर हावी नहीं होने दूगी, मैं इसे पार कर सकती हूँ तेज हवा चलने लगती है और पत्ती डग मगाने लगती है चीन्टी संतुलन बनाते हुए खुद को समभालती है देखा, हिम्मत और धहर्य से कुछ भी मुम्किन है चीन्टी सुरक्षित रूप से नदी पार कर लेती है और दूसरी तरफ पहुँचकर गहरी सांस लेती है तुमने साबित कर दिया कि आकार नहीं, बलकि हौसला मायने रखता है हम सब में ये ताकत है, बस खुद पर विश्वास करना जरूरी है अंत में चीन्टी अपने गंतव्य पर पहुँचती है, जहां उसके दोस्त उसका इंतजार कर रहे है सब उसकी मेहनत और साहस की तारीफ करते है हाँ पश्में, तुम्हारी कहानी बहुत प्रेना दायच है हमें तुम पर गर्व बिल्कुल, तुम्हारी मेहनत रंग लाई है मुश्किलें रास्ता रोक सकती है हौसला नहीं, आगे बढ़ते रहो नमस्कार दोस्तों अगर आपको यह वीडियो पसंद आए तो कृफिया MN Extreme चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेर करें और मैं इस प्रकार के और भी दिल्चस्प वीडियो अप्लोड करूंगा